दुनिया भर में इस वक्त सबसे ज़्यादा चर्चा कुरोना वाइरस को लेकर है लोग सोशल मीडिया पर इस वाइरस से बचने हैं कई नुसके दे रहे हैं जो वाइरल भी हो रहा है हम आपको एक-एक करके उसकी सच्चाई और जानकारी साजा कर रहे हैं अब कुछ लोगों कहना है कि लैसुन खाने से दूर होगा करोना बता दें लैसुन एक हल्दी फूड है जिसमें कुछ एंटि-माइक्रोबियल गुन पाये जाते हैं लेकिन इसके द्वारा करोना वाइरस से नहीं बचा जा सकता कुछ लोग कहते हैं तिल का तेल लगाने से श एंटी बैयो टिक से कोरोना की रोकताम संन्भाउ, भले ही एंटी बैयो टिक बैक्टियोरिया को रोकने में मदद करते हैं, लेकिन कोरोना वाइरस पर ये भी बे असर हो चुके हैं, यह धार्णा पूरी तरह से एक मित है गाय का गोबर और गोमुत्र के सेवन से होगा कुरोना वाइरस का इलाज बीजेपी के एक महिला विधायक ने कहा था कि गोमुत्र से कुरोना वाइरस से बचा जा सकता है अगर गोमुत्र से इस संक्रमन को रोका जा सकता तो दुनिया भर के वैग्यानिक इस वाइरस को रोकने के लिए वैक्सिन नहीं खोज रहे होते पालतू जानवरों से फैल सकता है कुरोना वाइरस ये बात अब तक किसी रिसर्च ये स्टैडी में साबित नहीं हुई है और नहीं इस बात के कोई पुखता सुभूत है लेकिन ये सच है कि जब भी आप अपने पिट्स को छुएं अच्छी तरह से हैंड वाश करें चाइनिस फूट खाने से हो सकता है कुरोना वाइरस वैसे इस बात पे तो कोई लॉजिक ही नहीं अगर आपको लगता है कि चाइनिस फूट खाने से कुरोना से खत्रा है तो आप बिल्कुल गलत है डब्लू हो ने चाइनिस फूट को कुरोना वाइरस फैलाने का रिस्क फैक्टर नहीं माना है सोशल मीडिया पर चर्चा एक गर्मी जैसे जैसे बढ़ेगी कुरोना वाइरस का खत्रा टल जाएगा लेकिन एक्सपर्ट का कहने एक गर्मी बढ़े कोई इंफेक्शन फैलनी की रफतार धीनी होगी लेकिन वाइरस का असर बिल्कुल खत्म हो जाए ऐसा नहीं कहा जा सकता